गज आज की जो वीडियो है यह बहुत जादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है और इस वीडियो में आपको काफी कुछ सिखने को मिलेगा और यह जो वीडियो है इसमें देखेंगे कि कैसे हम नॉर्माल एक फोटोग्राफ को एक मूवी कोश्टर में कर सकते हैं और इस वीड यह आप कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद तो घैस तो हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बताओं से कौनCirенное क्लार क्रेक्षन कैसे करते हैं उनको सही जगेते सैट कैसे करते हैं वह सारीचहें में इस वीडियो में पूरे डिटेल में बताने वाला हूं और इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने किसी भी फोटोग्राफ को एक मूवी पोश्टर में इसली कनवर्ट कर सकते हैं तो गाइस मेरा नाम है आरिफ और आप देख रहे हैं लर्निक चैनल आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गईस मैं आठ शुका है और यहाँ पर मेरे पास यह इमीज है एक जिसमें मैंने इसका बेकरावंड रिमूव करके रखा हुआ है ठीक है बैकरावन मैंने आलड़ी ही रिमूव कर दिया अगर आपको देखना है कि बेकॉर्ण कैसे रिमूव करना है तो मैंने इस पर ऑल्र description में दिया है और मैंने उन दोनों वीडियो में काफी अच्छी tricks बताई है Photoshop की जिसमें आप कैसा भी background remove कर सकते हैं तो इसका already मैंने background remove किया वा है अब जो मुझे poster बनाना है उसके लिए में एक नई file ले लेता हूँ file में जाओंगा new और यहाँ पर जो मैं size ले रहा हूँ वो ले रहा हूँ 1800 by 2500 and resolution 300 hit करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर एक file बन जाती है सबसे पहले मैं अपनी इस image को यहाँ पर drag करके ले करके आ जाता हूँ और इसको कुछ यहाँ पर ऐसे set करता हूँ कुछ ऐसे अब मुझे क्या करना है कि सबसे पहले मुझे इसमें background एक डालना है तो background के लिए यहाँ पर अगर आप net पर search करेंगे sky जैसे कि अगर मैं करूँ pink sky तो आपको यहाँ पर काफी सारे ऐसे sky मिल जाएंगे आप कैसे भी कर सकते हैं या फिर आप romantic sky करके भी डालेंगे तो भी कुछ इस type के sky आपको मिल जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर मैंने already एक sky download करके रखा हुआ है जिसको मैं यहाँ पर background में use करने वाला हूँ ठीक है तो अब यहाँ पर हम जो movie poster बना रहे हैं वो एक love story type का movie poster बना रहे हैं तो इसमें हम लोग colors का ध्यान रखेंगे कि हम hard color ना use करके soft color use करेंगे थोड़ा pink use करेंगे तो इसी लिए मैंने यह वाले background use किया है ठीक है तो मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर थोड़ा set करता हूँ कुछ ऐसे तो यहाँ पर set तो हो रहा है लेकिन आप देखेंगे कि इस side में यह जो लड़का है इसके कपड़े जो हैं वो blue है तो यहाँ पर sky भी blue है तो मैं इसको थोड़ा flip कर देता हूँ तो control T करता हूँ right click करता हूँ और इसको flip horizontally कर देता हूँ तो यह करने के बाद यह मेरा side हो जाएगा और आप देख सकते हैं कि अब यह काफी अच्छे से यहाँ पर blend हो रहा है मतलग कि जो pink sky है वो blue side में है और blue है वो white side में तो काफी अच्छा यहाँ पर दिख रहा है अब मुझे क्या करना है सबसे पहले यह जो मेरी image है इसको भी हलका pink shade पर मैं ले करके जाऊंगा ठीक है तो उसके लिए मैं इसमें थोड़े से color correction करूँगा levels, color balance या brightness कुछ भी तो मैं सबसे पहले इसमें हलका सा level इसका increase कर लेता हूँ इसके लिए मैं यहाँ पर यह mask करता हूँ इधर रख लेता हूँ यहाँ पर मैंने click mask कर दिया और इसका हलका सा यहाँ पर level बढ़ा दिता हूँ ऐसे, थोड़ा सा ही मैंने इसमें change किया, ठीक है अब इसके बाद यहाँ पर जो है वो color balance है तो color balance में मैं क्या करूँगा इसका हलका सा यहाँ पर pink बढ़ा दूँगा ठीक है, इससे magenta की side में लेकर के जाऊँगा तो आप देख सकते हैं कि यह जो भी normal था अगर मैं इसके eyes close कर दूँँ तो यह कुछ ऐसा था लेकिन जैसे मैं इसको magenta की side लेकर के गया तो आप देख सकते हैं कि इसमें वो tint आने लगा थोड़ा सा pinkish वाला, ठीक है तो आप इसको अपने according set कर सकते हैं मैं यहाँ पर आपको बता दूँगा, मैं यहाँ पर आपको technique बता रहा हूँ, आप same to same follow ना करें आपकी image के according यह हर बार change होगा, ठीक है तो यह मैंने यहाँ पर set कर लिया है अब इसके बाद जो है, मैं simply इसमें text लिखूँगा और इसके बाद कुछ जो elements हैं उनका use करूँगा तो सबसे पहले मैं एक elements का use कर लेता हूँ तो अगर मैं यहाँ पर search करूँ flower branches कुछ ऐसे तो यहाँ पर आपको काफी सारी branches मिल जाएंगी जिसमें मैंने already png डाउनलोड करके रखी हुए है जो कि यह है, मैं इसका use कर रहा हूँ और इसको simply मैं थोड़ा छोटा करके यहाँ पर लगा देता हूँ ठीक है, कुछ यहाँ पर सही लग रही है ठीक है, इसकी एक और copy करता हूँ alt के साथ में और इसको थोड़ा सा मैं यहाँ से blur कर दूँगा यह कुल जादा blur हो गया तो इसको थोड़ा around 4 4 pixel का मैंने इसको blur कर दिया और यह वाली जो मेरी layer है blur वाली इसको मैं इस वाली के नीचे रख देता हूँ और इसको थोड़ा सा उपर करके इस side में ऐसे rotate कर देता हूँ जिससे क्या होगा कि यह मेरा एक depth create करेगा आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि यह आपके पास एक ऐसा देखने में लग रहा है कि यह front में है यह वाली जो मेरी flower branch यह वाली front में है और यह वाली थोड़ी सी दूर है ठीके इसी तरीके से मैं यहां पे इसकी एक और copy करता हूँ और इसको थोड़ा सा मैं ऐसे यहां पे रख लेता हूँ इसी तरीके से इसकी एक और कॉपी करता हूँ और के साथ में यह और इसको भी मैं यहां पे थोड़ा सा ब्लर करतूंगा और इसको इसके नीचे रखतूंगा मैं और थोड़ा सा छोटा करके इसको इससे किये सिर्फ मुझे डैप्ट देखने को मिले इसमें पता लगे कि हाँ कोई चीज पीछे की साइड है तो इसलिए मैं उसको हल्का सा ब्लर कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहां पर काफी एक फील सा आने लगा है पोश्टर का जैसे ही मैंने यहां पर यह कुछ अब मैं इसमें सिंपल यहां पर टेक्स लिखता हूं तो टेक्स तूल लेता हूं और यहां पर मैं लिखता हूं सिंपली लव और इसके लिए जो मैं फॉन्ट यूस कर रहा हूं वह है क्वेकर काफी अच्छा फॉन्ट है यह और इसको यहां पर कर देता हूं मैं थोड़ा बड़ा ठीक है मैं L कर देता हूं capital यह और जो इसका color है उसको कर देता हूं मैं यहां से white इसका size कर देता हूं थोड़ा सा और बड़ा ठीक है जैसे कर देता हूं यह अब देखने में काफी सही लग रहा है और इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं ताकि यह हलका सा leaf के उपर हूँ ठीक है अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ इसकी एक और copy लेता हूँ all के साथ में और यहाँ पर लिखता हूँ और इसका size कर देता हूँ मैं यहाँ पर फोड़ा छोटा ठीक है और इसको मैं set करूँगा कुछ यहाँ अब आप दोनों को पकड़के थोड़ा सा यहाँ पर set कर सकते हैं तो आप देखेंगे कि अभी देखने में जैसे ही मैं इसके नाम लिखा तो देखने में अब इसमें फील आने लगा है कि यह movie poster बन रहा है और थोड़ा सा romantic या फिर थोड़ा love story वाला है यह क्योंकि colors और font style अमने use करिए वह इसी type की करिए और यहां पर एक all line लिख देता हूं मैं यहां पर और यहां पर लिख देता हूं जैसे simply और इसको यहां से कर दूँगा मैं थोड़ा बोल्ड ठीक है और इसको उठा करके मैं रख देता हूँ यहां पे और साइस कर दूँगा यहां से एराउंड इसका 10 और यहां से इसकी स्पेसिंग थोड़ी सी खोल दूँगा यह तो आप देखेंगे कि अब आपको यहां पे थोड़ा सा देखने में फील आने लगा है कि य एक पोस्टर बन रहा है ठीक है अब मैं सिंपल यहां पे नेट पे जाओंगा और यहां पे एक एफेक्ट को सेलेक्ट करूँगा सर्च करूँगा जिसको बोलते हम वोके एफेक्ट तो आप यहां से इस टाइप के आपको लाइटिंग बैग्राउंड्स मिल जाएंगे है ठीक है मैंने डाउनलोड अल्रीडी करके रखे हुए है अगर मैं यहां पे स्लेक्ट करके सर्च करके डाउनलोड करूँगा तो फालतों में मेरा टाइम जाएगा लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूं कि कौन से एफेक्ट यूज करें और मैंने इसको सबसे उपर रखा ह मैंने इसका मोड चेंज कर देना है और मोड कर देता हूं इसका यहां से कर देता हूँ थोड़ी down ठीक है अब यह आप अपने according कहीं पे भी ऐसे set कर सकते हैं अगर आपको यह थोड़ा सा जादा लग रहा है थोड़ा सा ऐसे बढ़ा कर सकते हैं अगर यहाँ पे मेरे को लग रहा है कि थोड़ा जादा है तो तो मैं क्या करूंगा कि इस पर मास्क क्लिक करूंगा मास्क को सलेक्ट करूंगा ब्रेश तूल लोंगा और यहाँ पर ब्लैक करके इसको थोड़ा सा मैं remove कर दूँगा कहीं कहीं से जैसे कि मैं यहां से कर देता हूं अलका यहां से कर देता हूं यह कुछ इस टाइप से effect देगा जो कि देखने में जो मेरा यहां पर इसका है थोड़ा सा blank सा था वो भी अब भर चुका है और देखने में काफी cool लग रहा है ठीक है अब इसके बाद में यहां पर डालूँगा sunlight ठीक है तो उसके लिए जैसे कि आप यहां पर डाल सकते हैं sun flare overlay आपको यहां पर काफी सारी यह मिल जाएंगे आप कोई भी use कर सकते हैं और इसको मैं रखूँगा कुछ यहां पर मैं दिखाना चाहता हूँ कि इधर से lighting है क्योंकि मेरी image में भी कुछ इधर से lighting का effect लग रहा है ठीक है तो यह डालने के बाद में मैं इसका भी यहां पर mode change कर दूँगा और normally इसको भी मैं कर दूँगा यहां से screen ठीक है तो आप देखेंगे यहां पर देखने में काफी अच्छा काफी cool look दे रहा है मुझे और देखने में professional touch आ गया यहां पर जैसे मैं इसको यहां पर डाला और एक अलग सा feel आ रहा है देखने में तो यह मेरा अभी ऊपर का टॉप बन चुका है मुझे simply करना है यहां पर मैं एक नई layer create करूँगा और यहां पर gradient tool लूँगा और gradient tool पर मैंने यहां पर basic में जा करके इस second वाला option पर click किया है जिसमें मेरा एक side transparent रहता है और एक side मैंने यहां पर यही sky से color लिया है जिसको मैंने थोड़ा सा dark कर दिया और hit कर ओके अब यहां पर shift press करके मैं इसको नीचे से उपर की side drag तो यहां पर आप देख सकते हैं कि काफी अच्छा यहां पर एक effect मिल रहा है इसको थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं तो मैंने यहां पर हलका सा बढ़ा दिया अब यहां पर नेट पर एक चीज और search करेंगे जैसे की movie credits png तो आपको यहां पर काफी सारी png मिल जाएंगी आ यहां से मैंने और मैं इसको रखूंगा कुछ यहां पर ठीक है और यह है black तो इसका color मैं करूंगा white white करने क्लिए में layer करूंगा double click और double click करने का यहां पर आपको option मिलेगा color overlay ठीक है और यहां पर आपको कर देना white अब जो भी color करेंगे वो color इसमें आ जाएगा तो यहां पर कर देते हैं white ठीक है तो अब आप देख सकते हैं कि overall कितना बढ़िया लग रहा है हमने क्या कर रहा है कि कुछ simple net से images use करी है ली है और उनको एक सही जगे पर रखा है उनकी coloring एक सही करी है तो वो देखने में में को एकदम बढ़िया लुक दे रहा है इसमें हम चीज एक चीज और एड़ कर सकते हैं जैसे कि यहां सबसे उपर में layer पर क्लिक करके यहां पर adjustment की icon पर क्लिक करूं और यहां पर मैं color look up का option अगी feel आजाएगा जैसे कि मैं इसमें अगर candle light तो यह कुछ जादा चेंज करके देख सकता हूं में warm या winter winter आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें look दे रहा है और इसकी opacity हम थोड़ इसी down कर सकते हैं यहां से ठीक है जैसे मैं इसकी opacity down करी तो आप देख सकते हैं कि पू कितना ज्यादा कूल लग रहा है कितना professional लग रहा है अब बस इसमें हमने कुछ images का यूज किया है जबकि इसमें हमने कुछ design नहीं किया है सिर्फ images को अलग-अलग जगह पे उनके according कहां पर वो set हो रही है उसके हिसाब से हमने रखा है और जिसको रखने के बाद इसको set करन करने के बाद हमारा design देखने में काफी professionally लग रहा है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपने देखा कि हमने कैसे कुछ images का यूज करकि एक normal photographs को एक movie poster में convert कर लिया और इस टाइप की वीडियो में लाता रहूंगा जिसमें मैं आपको advanced तरीका भी बताऊंगा क हमारे पास कोई अगर नॉर्मल पोटो है तो हम उसको कैसे और movie poster में convert कर सकते हैं तो आज की जो वीडियो थी बेसिक वीडियो थी इसमें मैं advanced वीडियो भी लाता रहूंगा तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब सब्सक्राइब करें मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए थैंक यू